Welcome to Mas Cooks. आज हम लोग बनाने वाले हैं दिवाली स्पेशल स्वीट। तो मैंने यहाँ पर बनाया है Mysore Pak. ये Mysore Pak बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बना है। इसको मुंह में डालते ही ये घुल जाता है। बिल्कुल बहुत आसान है, आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ज़्यादा झंझट वाली मिठाई नहीं है ये, बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसको बना लेंगे। तो चलिए हमारा Mysore Pak बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए हमें लगेगा डेढ़ कप बेसन का आटा और आधा कप होममेड घी, आधा कप हम कुकिंग ऑयल यूज़ करेंगे। जो भी हम ऑयल घर में यूज़ करते कुकिंग के लिए वही आधा कप ले लेंगे। और इसके बाद हमें लगेगा एक टीस्पून इलायची पाउडर और डेढ़ कप हम यहाँ पर शुगर ऐड करेंगे और वो शुगर में हम आधा कप पानी डालेंगे और उसको पकाएंगे। हमको चाशनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं चाहिए और ज़्यादा पतली भी नहीं चाहिए। तो हम इसको शुगर को पानी के साथ गैस पर बॉईल करेंगे। अब दूसरे पैन में हमको जो हमने आधा कप घी लिया था वो हमें मेल्ट करना है। हमको घी को पिघला देना है। तो हम दूसरे पैन में घी लेकर उसको दूसरे गैस पर रख कर पिघला देंगे। हमें गैस एकदम स्लो ही रखना है, हमको घी गर्म ही चाहिए बेसन में ऐड करते टाइम। तो हम घी को एकदम स्लो गैस पे रख देंगे। अब जो है तो हमारे बेसन में हम जो आधा कप तेल लिया था हमने वो मिक्स कर लेंगे और अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। उसमें लम्ब्स नहीं चाहिए। अच्छा सा आप बेसन को घोल के अच्छा सा पेस्ट बना लीजिए तेल के साथ। अगर तेल थोड़ा और ज़्यादा लगता है तो आप उसमें ऐड कीजिए। यहाँ पर शुगर हमारी मेल्ट हो चुकी है, देख सकते हैं आप। मेल्ट होने के बाद एक पाँच मिनट हमको उसे पकाना है। तो आप देखेंगे कि हमारी चाशनी बिल्कुल इस तरीके से बन के तैयार है, एक तार बन रहा है। बस ये चाशनी हमारे लिए परफेक्ट है, बिल्कुल हमको ऐसे ही चाशनी चाहिए। अब हम गैस को एकदम स्लो ही रखेंगे और इसमें बेसन ऐड करते जाएंगे और कंटिन्यूसली हमको इसमें हिलाते रहना है, नहीं तो ये बहुत स्टिक हो जाएगा, जल जाएगा। और जब ये बेसन ऐड करते हैं ना तो ये बहुत ज़्यादा ही थिक हो जाता है, तो हमको कंटिन्यूसली इसको हिलाना है। ये वाली स्टेप थोड़ी सी हार्ड रहती है क्योंकि बेसन बहुत थिक हो जाता है इसमें। फिर हमको बैचेस में घी डालना है, जैसे कि हमको पूरा घी एक साथ नहीं डालना है, हम थोड़ा थोड़ा करके घी इसमें डालते जाएंगे।
देख सकते हैं आप यहाँ पर बेसन कितना ज़्यादा थिक हो रहा है। हमको बिल्कुल हिलाते ही रहना है। हमको बेसन को थोड़ी देर पकाना है, ऐसे ही स्लो गैस ही रखना है और हिलाते रहना है। और हमको बैचेस में घी ऐड करते जाना है थोड़ा थोड़ा। ये बिल्कुल एक गोले जैसा बन जाता है। अब इस स्टेप पर हम यहाँ पर उसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे और एक चमचे से हिलाएंगे। हमने उसमें अच्छे से मिक्स किया है, इसलिए यहाँ पर लम्स भी नहीं बने और एकदम प्रॉपरली ये मिक्स हो चुका है। तो हमने यहाँ पर बीटर से बहुत अच्छा मिक्स किया है और अब हम बीटर यहाँ से हटा देंगे और चमचे का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर हमारा बेसन ऑलमोस्ट पक गया है क्योंकि वो कढ़ाई को छोड़ रहा है। तो थोड़ा सा और जितना घी बच गया है वो भी हम इसके अंदर ऐड करते जाएंगे और इसको पका लेंगे। लास्ट में आप देखेंगे कि कढ़ाई से बेसन छूट रहा है, तब हम उसको एक पैन में जमा देंगे। तो यहाँ पर बेसन हमारा पक रहा है, हमको उसको अच्छा भूनना है, उसकी कच्ची बू चली जाए तब तक। तो यहाँ पर मैं बेसन को भून रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि वो कढ़ाई को छोड़ रहा है, देखिए उसका एक शेप बन रहा है। तो हमको अब यहाँ पर उसको निकाल देना है। इजीली हमारा बेसन फोल्ड हो रहा है, कढ़ाई को छोड़ रहा है। ये कुक हो चुका है। अब हम इसको निकाल कर एक ग्रीस्ड वाले पैन में डाल देंगे। तो यहाँ पर हमको गैस बंद कर देना है। एक पैन को लेना है और उसमें कोई भी बर्तन जो भी आपके पास हो, थाल, पैन कुछ भी ले सकते हैं आप, केक टिन, फिर उसको ग्रीस कर देना है। और बस अब हम इसके अंदर बेसन जो हमारा पक गया है वो अच्छे से पूरा इवनली स्प्रेड कर देंगे इसके अंदर। यहाँ आप देख सकते हैं मैं इसको इवनली स्प्रेड कर रही हूँ। मैं इसको इस तरीके से कर रही हूँ, आप अपने हाथ से भी कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर किसी ग्लास की मदद से भी आप उसको कर सकते हैं। ऐसे स्प्रेड कर दीजिए। उसके बाद में इवन कर दीजिए पूरे साइड्स को और 10 मिनट तक हमको इसको ऐसे ही रखना है। और लेकिन हमें 10 मिनट के बाद ही उसको कट कर देना है, वरना ये और ज़्यादा थिक हो जाता है और फिर कट करने में प्रॉब्लम होती है। तो हम इसको 10 मिनट के बाद हमने इसको कट कर लिया, जो भी हमको शेप देना था वो शेप में हमने उसको कट कर लिया।
और, और तो 10 मिनट के बाद वो सेट हो जाता है, फिर हम उसको इजीली निकाल सकते हैं। तो बस देखिए आप यहाँ पर मेरा Mysore Pak बन के तैयार है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बहुत ही टेस्टी और मुंह में घुल जाने वाला Mysore Pak बन के बिल्कुल तैयार है। आप इसको दिवाली पर बनाइए, अपनों को खिलाइए, आप भी खाइए और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके फैमिली और फ्रेंड्स भी इसको बना सके। और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो उसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करना मत भूलिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए happy Diwali and thanks for watching my channel. Please like, share and subscribe.